Rationalisation of denominator. Rationalisation of denominator हमें क्यों जरूरत पड़ी? दरअसल क्या है कि अगर नीचे स्क्वायर रूट में कुछ है तो हम इसकी वैल्यू जो आएगी पॉइंट में रिकरिंग आएगी, खत्म नहीं होने वाली आएगी, तो इसको सोल्व करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा। तो उस चीज को, क्योंकि इस चीज से अब आपको डिवाइड करना, मान लो ये आया 3.24234 इस तरह से चलता चला गया ये, तो इस तरह का नंबर आया, ये रिपीट नहीं होते हैं क्योंकि ये एक इरेशनल नंबर है, तो ये रिपीट नहीं हो रहे हैं, ये चलते चले जा रहे हैं, ऐसे चलता चला जाएगा। अब आप 1 को डिवाइड करेंगे 3.234 तो थोड़ा डिफिकल्ट होगा, आपके बड़ी डिफिकल्टी होगी इसको सोल्व करने में। तो इसको आसान करने के लिए क्या किया जाता है, इसके डिनोमिनेटर को Rationalisation कर देना है, तो इसको रैशनल नंबर बना देना है। इसको रैशनल नंबर बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, हमारे पास था 1 अपॉन रूट ए था, तो हमें इसका रैशनल अगर बनाना है, हमें अगर इसका रैशनल बनाना है तो हमें इसको रूट ए से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब देखो ये नंबर तो चेंज हो गया, अब अगर मैं ऐसे करूंगा तो 1 बाई ए आ जाएगा, लेकिन हमारे पास तो 1 अपॉन रूट ए था, तो ये तो सेम नंबर नहीं रहा। अगर मैंने नीचे मल्टीप्लाई किया है तो मुझे ऊपर न्यूमरेटर को भी ए से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब देखो 2/3 है, अगर मैं ऊपर भी 4 से मल्टीप्लाई कर दूं, नीचे भी 4 से मल्टीप्लाई कर दूं, 4 से 4 कैंसिल कभी भी हो जाएगा, तो भी सेम नंबर है ना है। अब नीचे मल्टीप्लाई किया तो मुझे ऊपर भी करना पड़ेगा, तो आ गया 8/12, 8/12, 4 2 8, 4 3 12, 2/3 ही आया हमारा। तो सेम ऐसे ही अगर मैं इसको सोल्व करूंगा तो हमारे पास वही वापस नंबर आना चाहिए, तो मुझे ऊपर नीचे दोनों जगह मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये आ गया रूट ए अपॉन ए। Rationalisation क्या करना पड़ेगा, हमें उस नंबर से अगर डिनोमिनेटर का Rationalisation करना है उस नंबर से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई करनी होगी। मुझे इस क्वेश्चन में Rationalisation करना है डिनोमिनेटर का, नीचे डिनोमिनेटर में क्या है √5, तो मुझे √5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा नीचे। अगर मैंने नीचे किया तो मुझे ऊपर भी करना पड़ेगा, तभी तो ये नंबर सेम रहेगा, नहीं तो नंबर चेंज हो जाएगा। अब रूट के अंदर 2 भी है और रूट के अंदर 5 भी है, तो दोनों की मल्टीप्लाई हो जाएगी 10। 3 है, इसके आगे 1 है, 3 और 1 की मल्टीप्लाई 3, 3 √10 इसकी मल्टीप्लाई आ गई, नीचे की अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा 5। ये हो गया इसका Rationalisation. नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारे पास दिया हुआ है √2 माइनस 1 अपॉन √5, इसको हमें सोल्व करना है। √2 की वैल्यू 1.414, √5 की वैल्यू और √10 की वैल्यू हमें दे रखी है। अब अगर मैं इन वैल्यू को √2 की वैल्यू की जगह ये रखूं और इसकी जगह √5 की जगह ये रखूं तो डिवीजन में डिफिकल्टीज होंगी। तो उसको करने के लिए इजी हम क्या करेंगे, हम इसका Rationalisation कर देंगे। अगर नीचे √5 है तो हमें ऊपर भी √5 से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी और नीचे भी √5 से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी।
अब नीचे से √5 की √5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 5 आ गया। अब ऊपर वाले √5 की √2 के साथ करेंगे तो √10 आ जाएगा, और √1 माइनस 1 के साथ करेंगे तो माइनस √5 आ जाएगा। क्लियर है? अब हमें पता है कि √10 की वैल्यू ये है और √5 की वैल्यू ये है, दोनों को उठा के इसमें रख देंगे। 3.162 √10 की वैल्यू थी, माइनस 2.236 डिवाइड बाई 5, और इसको हम सोल्व करेंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। अभी तक जो हमने पढ़ा वो था सिंपल Rationalisation of Denominator. अगर अब हमारे पास इस फॉर्म में है root a plus root b की अगर नीचे फॉर्म में है, 1 की जगह आप कुछ भी हो सकता है ऊपर, मैं जस्ट 1 वैसे लिख रहा हूं, 1 की जगह ऊपर कोई भी चीज हो सकती है। तो हमें Denominator का Rationalisation, हमें यहाँ पे Denominator से मतलब है क्योंकि हमें इसका Rationalisation करना है। तो इसका Rationalisation कैसे करेंगे? अब देखो, अगर मैं इसका स्क्वायर करता हूं तो भी पूरी तरह रूट खत्म नहीं होता है, तो एक ही तरीका है कि मुझे फॉर्मूला लगाना पड़ेगा root a plus root b into root a minus root b. अगर ये फॉर्मूला मैं लगा देता हूं तो मेरे पास a minus B आ जाएगा। तो क्या करूंगा मैं इस केस में, मैं ऊपर और नीचे root a minus root b से मल्टीप्लाई करूंगा, इसके अपोजिट साइन से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई करूंगा। यानी कि ये वाली आइडेंटिटी आप कैसे भी याद करो, इसको ऐसे लर्न करो, नहीं तो इजी वे तो यही है कि आप इसी फॉर्म में याद करो, a minus b is equal to a square minus b square. अब a की जगह रूट ए था तो रूट ए का स्क्वायर a आ जाएगा, रूट बी का स्क्वायर b आ जाएगा। सेम आपको मेन ये लर्न रखना है, ये इसी आइडेंटिटी का दूसरा रूप है, हम इसे लर्न नहीं करेंगे, कंफ्यूजन ज्यादा होगा। तो ये चीज अगर आपको लर्न है तो इजीली हो जाएगा। 1 अपॉन दूसरा क्या है, root a minus root b है। अगर इस तरह की फॉर्म में है तो इसके अपोजिट साइन के साथ हम मल्टीप्लाई करेंगे, root a plus root b, ये माइनस था तो यहां पे हमने क्या कर दिया प्लस, और ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर दी हमने। ठीक है, तो अब नीचे जो आएगा, ऊपर तो देखो 1 के साथ मल्टीप्लाई हो गए, root a minus root b आ गया, कुछ और होता तो उसके साथ मल्टीप्लाई हो जाती इसकी। नीचे क्या आया a minus B, आप इसको सोल्व कर सकते हो, नंबर आ गए। सेम ऐसे ही यहाँ पे root a plus root b, और जिसके साथ मल्टीप्लाई होना है, 1 था तो 1 के साथ मल्टीप्लाई होना है, अदरवाइज किसी भी नंबर के साथ जो भी ऊपर होगा उसके साथ मल्टीप्लाई होगा। और हमारे पास नीचे क्या आ जाएगा a minus B. हमें इस क्वेश्चन में करना है Rationalisation Denominator का। तो हम क्या करेंगे, देखो इसमें भी रूट है, इसमें भी रूट है, तो हम क्या करेंगे, इसके अपोजिट साइन के साथ ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे। यहां माइनस था तो हमने यहां प्लस लेके मल्टीप्लाई कर दिया।
अब हमें पता है 1 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम आएगा, √5 प्लस √3 अपॉन। अब इसमें ये वही फॉर्मूला बन गया, कौन सा formula, a minus b into a plus b। तो क्या होता है, a का स्क्वायर यानी 2 √5 का स्क्वायर माइनस b क्या है √3, √3 का स्क्वायर, क्या आ जाएगा 2 √5 प्लस √3 अपॉन 2 का स्क्वायर 4 और √5 का स्क्वायर 5 माइनस √3 का स्क्वायर 3, 2 √5 plus √3 divide by 20 minus 3, 4 5 जा 20। तो 2 √5 प्लस √3 हमारे पास कितना आ गया, माइनस करेंगे तो 17। तो हमने Rationalisation कर दिया किसका, Denominator का, वो 17 बना दिया हमने। हमें Denominator का Rationalisation करना है इस क्वेश्चन में। तो Denominator में जो प्लस का साइन है इसको माइनस का कर देंगे, बाकी दो टर्म्स सेम रखेंगे, ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे। 2 √2 माइनस 3 √3 अपॉन 2 √2 माइनस 3 √3। अब क्या करेंगे, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ और इसकी इसके साथ। अब 2 √3 की मल्टीप्लाई करेंगे पहले इस कंप्लीट के साथ, 2 √2 माइनस 3 √3 के साथ, फिर करेंगे माइनस √5 की मल्टीप्लाई इस कंप्लीट के साथ, 2 √2 माइनस 3 √3। नीचे a square minus b square, a plus b into a minus b क्या होता है, a square plus b square, यानी 2 √2 इसका स्क्वायर माइनस 3 √3 इसका स्क्वायर। 2 √3 इंटू 2 √2 हो गया 4 √6। 2 √3 की माइनस के साथ मल्टीप्लाई तो माइनस हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस, और 3 2 जा 6 और √3 √3 3 आ जाएगा, माइनस माइनस की प्लस की माइनस आ जाएगी, 2 √10 माइनस और माइनस प्लस कितना आ जाएगा 3 √15 अपॉन 2 2 जा 4 और √2 का स्क्वायर 2 माइनस 3 का स्क्वायर 9 और √3 का स्क्वायर 3। यहां से आ गया 4 √6 माइनस 18 माइनस 2 √10 प्लस 3 √15। ऊपर ये आ गया, नीचे Denominator में क्या आएगा 4 2 जा 8 माइनस 27। ऊपर देखो कुछ सेम टर्म नजर आ रही है तो प्लस माइनस करेंगे, ऊपर हमें कुछ सेम नजर नहीं आ रहा, सब अलग अलग है, इसके साथ √6 है, इसके साथ √10 है, इसके साथ √15 है, इसके साथ तो कोई रूट में है ही नहीं, तो सारी टर्म्स अलग अलग है।
अब यहां से सोल्व करेंगे तो आएगा 4√6 माइनस 18 माइनस 2√10 प्लस 3√15 अपॉन नीचे क्या आया माइनस 27 प्लस 8, तो माइनस का 19, जिसका बड़ा होगा उसका साइन आता है और अपोजिट साइन है तो उनको सब्ट्रैक्ट करके उनके बीच का डिफरेंस करके और माइनस का जो भी बड़ा होगा उसका साइन लगा देंगे। अब देखो नीचे माइनस अगर मैंने लगाया तो माइनस नीचे कुछ और लगेगा। अगर कोई नंबर माइनस ए अपॉन बी है तो हम उसको ऐसे भी लिख सकते हैं ए अपॉन माइनस बी, या लिख सकते हैं माइनस दोनों के बीच में लगा के ए अपॉन बी। तो इससे क्या है कि जब प्लस और माइनस की अगर डिवाइड करेंगे तो भी माइनस ही आंसर आना है, और प्लस और माइनस को डिवाइड करेंगे तो भी माइनस ही आंसर आना है। तो इस माइनस को हम नीचे की बजाय हम ऊपर भी लेके जा सकते हैं। अगर मैं इस माइनस को ऊपर लेके जाऊंगा तो नीचे की टर्म मेरी पॉजिटिव हो गई, माइनस को मैं ऊपर लेके चला गया। आंसर क्या आएगा माइनस 4√6 माइनस और माइनस प्लस हो जाएंगे 18 minus minus plus 2√10 minus plus minus हो जाएगा, अपोजिट साइन हो तो माइनस आएगा 3√15 डिवाइड बाई 19। ये हमारा आंसर आ गया। मुझे इस क्वेश्चन में a और b की वैल्यू निकालनी है। A और b की वैल्यू कब निकालेंगे? तब हम, ये हमारी लेफ्ट हैंड साइड है, लेफ्ट हैंड साइड में इसका Denominator का Rationalisation करते हैं, क्योंकि Denominator इधर कुछ है ही नहीं तो Denominator को हमें खत्म करना पड़ेगा। लेफ्ट हैंड साइड में इसका Denominator का Rationalisation करना पड़ेगा। अब ये 7 प्लस 4√3 है तो हमें 7 माइनस 4√3 से ऊपर और 7 माइनस 4√3 से नीचे Multiply करनी पड़ेगी। अब यहाँ पे Multiply ऊपर पहले 5 इन दोनों के साथ Multiply होगा, फिर 3√3 इन दोनों के साथ Multiply होगा। 5 की Multiply होगी पहले 7 माइनस 4√3 के साथ, फिर 3√3 की Multiply होगी 7 माइनस 4√3 के साथ, डिवाइड बाई ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, बी क्या है 4√3 और इसका स्क्वायर। 35 Multiply कर रहा हूं मैं, माइनस 20√3 प्लस और प्लस की मल्टीप्लाई प्लस 3√3 की 21√3 आ जाएगा, 7 के साथ Multiply करेंगे तो माइनस प्लस और माइनस की Multiply माइनस 12 √3 और √3 की multiply 3 divide by 49 16 into 3, 4 का स्क्वायर 16 और √3 का स्क्वायर 3।
35। अब देखो ये भी चलो थोड़ा सा और सोल्व कर लेते हैं। 20 √3 plus 21 √3 minus 36 upon 49 minus 48। ये प्लस का 35, ये माइनस का 36, तो क्या आएगा, -1 आएगा। ये दोनों हो गए खत्म। अब बचे हमारे पास देखो √3 इसके साथ भी है और इसके साथ भी है, आगे इसके आगे नंबर है -20, इसके आगे है +21, दोनों को करेंगे ऐड, +21 और -20 करेंगे तो +1 आएगा और साथ में √3 है ये, डिवाइड बाई इनको करेंगे तो 1 आएगा, यानी कि हमारे पास आ गया -1 प्लस √3। ये आ गया Rationalisation के बाद। अब हमें पता है कि ये चीज जो है -1 प्लस √3 ये a plus B √3 के इक्वल है। अब जो आगे वाला नंबर है ये तो a हो गया, अब √3 इसमें भी है, √3 इसमें भी है, इसके साथ क्या है b, इसके साथ क्या है 1, क्योंकि 1 जिसके साथ कुछ भी नहीं लिखा 1 है, तो b की वैल्यू भी कितनी आ गई 1। A आ गया -1 और b आ गया 1। हमें ये दिया हुआ है और हमें इसकी वैल्यू निकालनी है। x दिया हुआ है 3 प्लस √8 और हमें वैल्यू निकालनी है x square plus 1 upon x square की। तो सीधी सी बात है, x square की वैल्यू अगर हम निकाल लेंगे तो शायद हमारा क्वेश्चन थोड़ा सा आसान हो जाएगा। तो x की कितनी दी हुई है 3 प्लस √8। अगर मैं x square निकालता हूं यानी मुझे इसका स्क्वायर करना पड़ेगा, 3 प्लस √8 का स्क्वायर, ये हो गया a plus B का स्क्वायर, तो क्या होता है a का square plus 2a into b plus b का स्क्वायर, क्या आ गया 9 प्लस 6 √8 प्लस √8 का स्क्वायर 8, 9 और 8 17 प्लस 6 √8। ये हमारे पास x square की वैल्यू आ गई है। अब हमें इस x square की वैल्यू तो पता चल गई। अब 1 अपॉन एक्स स्क्वायर अगर हम करेंगे तो 1 अपॉन एक्स स्क्वायर क्या आएगा, 1 अपॉन एक्स स्क्वायर की वैल्यू हमने निकाली थी 17 प्लस 6 √8, लेकिन इसको सोल्व करना थोड़ा डिफिकल्ट होगा, तो हम क्या करेंगे इसका Rationalisation कर देंगे। 17 माइनस 6 √8 और 17 माइनस 6 √8 ऊपर नीचे हम मल्टीप्लाई कर देंगे। अब ऊपर नीचे मल्टीप्लाई 1 के साथ मल्टीप्लाई होगी तो सेम आ जाएगा, अपॉन नीचे 17 का स्क्वायर माइनस 6 √8 का स्क्वायर, 17 माइनस 6 √8, 17 का स्क्वायर 289, 6 का स्क्वायर 36 इंटू 8 आ गया 17 माइनस 6 √8 289, इन दोनों की मल्टीप्लाई 289 में से 288 जाएंगे तो 1 आएगा, 1 आएगा तो सेम आ जाएगा 17। तो हमारे पास वैल्यू आ गई 1 अपॉन एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या आ गई 17 माइनस 6 रूट 8, और एक्स स्क्वायर की वैल्यू आ गई ये तो आ गई एक्स स्क्वायर की वैल्यू, और वो आ गई हमारे पास 1 अपॉन एक्स स्क्वायर की वैल्यू। अब यहाँ पे हम रख देते हैं वैल्यू, एक्स स्क्वायर की जगह वैल्यू क्या रखेंगे 17 प्लस 6 रूट 8, ठीक है, प्लस 1 अपॉन एक्स स्क्वायर की जगह हमारे पास क्या आया 17 माइनस 6 रूट 8। करो सोल्व, 17 plus 6 root 8 plus 17 minus 6 root 8, 6 root 8 plus का 6 रूट 8 माइनस का 0 हो जाएगा, और 17 17 के ऐड करेंगे तो 34, ये हमारा आंसर आ गया।